दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि अगर आप एनजीओ यहां पर रजिस्टर करा लिए हैं और फिर आप चाहते हैं कि अपने एनजीओ को 12A और 80G में रजिस्टर करा लें, तो फिर किसी भी एनजीओ को 12A और 80G में रजिस्ट्रेशन कराने के आखिर क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूं तो फिर आप लोगों को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप एनजीओ बनाते हैं तो फिर एनजीओ बनाने के बाद आपका यही लक्ष्य होना चाहिए कि आप पब्लिक हित के लिए काम करेंगे। यहाँ पर कई लोग एनजीओ बनाने के बाद अपना ही हित करने लगते हैं, अपना ही भलाई करने लगते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, बल्कि आपका एनजीओ बनाने का यहाँ पर इंटेंशन यही होना चाहिए कि आप लोगों के हित के लिए काम करें। तो यहाँ पर जो एनजीओ बनता है वह तीन तरीकों से रजिस्टर होता है। पहला, यहाँ पर ट्रस्ट एक्ट में, यहाँ पर ट्रस्ट एक्ट में जो एनजीओ बनता है उसमें पहले डीड ड्राफ्ट होता है, फिर उस डीड को आप अपने रजिस्ट्री ऑफिस में जाकर रजिस्टर कराते हैं, उसके बाद उस डीड के आधार पर पैन कार्ड के लिए अप्लाई होता है, फिर उसके बाद आपका एनजीओ बनकर तैयार हो जाता है। ठीक उसी तरह सोसाइटी एक्ट में भी रजिस्ट्रेशन होता है, या फिर यहाँ पर आप कंपनीज एक्ट में सेक्शन 8 में जो कंपनी बनाते हैं वह भी एक तरह का एनजीओ होता है। आप उस तरीके से भी एनजीओ बना सकते हैं। सेक्शन 8 कंपनी में अगर आप एनजीओ बनाते हैं तो आपको किसी गवर्नमेंट ऑफिस का चक्कर नहीं लगाना पड़ता है। तो उसके बाद जब एनजीओ बन जाता है, चाहे सेक्शन 8 कंपनी एनजीओ बने या फिर ट्रस्ट एक्ट में बने या फिर सोसाइटीज एक्ट में बने, किसी भी तरीके से अगर आप अपने एनजीओ को रजिस्टर करा लेते हैं, फिर जब एनजीओ रजिस्टर हो जाता है तो फिर 12A और 80G में रजिस्टर कराना यहाँ पर आपके लिए ज़रूरी हो जाता है। अगर आप 12A और 80G में रजिस्टर करा लेते हैं तो फिर आपको यहाँ पर बेनिफिट मिलता है, क्योंकि यहाँ पर एनजीओ को रन करने के लिए आपको डोनेशन तो चाहिए ही। तो फिर यहाँ पर कोई लोग आपको एनजीओ में डोनेशन देंगे या फिर आप गवर्नमेंट से डोनेशन लेना चाहते हैं, तो फिर यहाँ पर ज़रूरी है कि आपका एनजीओ 12A और 80G में रजिस्टर हो। यहाँ पर जो 12A और 80G का रजिस्ट्रेशन होता है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के तरफ से होता है, तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन जरूर कराना चाहिए। यहाँ पर जो आप डोनेशन से पैसा लेते हैं वह पैसा आप रख नहीं सकते हैं, आपको एक समय सीमा के भीतर उस पैसे को खर्च करना होता है और खर्च आप अपने लिए नहीं करेंगे, बल्कि यहाँ पर आप समाज के लिए खर्च करेंगे। और क्या खर्च करेंगे, आपको पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट को यहाँ पर मेंटेन करना होता है। और अगर आप नहीं करते हैं, कल को कोई क्वेरी आता है तो फिर दिक्कत होगा। तो एनजीओ में आप जो भी खर्च करें, जो भी लेन देन करें, उसका पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन जरूर करें। उसके बाद यहाँ पर जब 2L और 80G में रजिस्ट्रेशन रहेगा तो जो भी आपके एनजीओ में डोनर होगा, जो भी डोनेशन देगा, उसको भी यहाँ पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में रिलीफ मिलता है। उसको यहाँ पर 50% या फिर 100 में 100% बेनिफिट मिलता है। यहाँ पर आमतौर पर 50% ही छूट मिलता है। आप जानना चाहते हैं कि यहाँ पर 50% और 100% किन किन सिचुएशन में मिलता है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं इस पर भी वीडियो जरूर बनाऊंगा। अगर आप एनजीओ का कहीं प्रोजेक्ट प्रपोजल के लिए देते हैं तो भी यहाँ पर 12A और 80G में रजिस्ट्रेशन होना आपका एनजीओ बहुत ही ज़रूरी है।
तो दोस्तों, मैं ओवरऑल यही कहना चाहता हूँ कि आप किसी भी तरीके से एनजीओ बनाएं, ट्रस्ट एक्ट में बनाएं, सोसाइटी एक्ट में बनाएं, कंपनीज एक्ट में बनाएं, लेकिन उसके बाद आपको यहाँ पर 12A और 80G का रजिस्ट्रेशन करा लेना चाहिए। यहाँ पर एनजीओ बनाने के बाद आपका इंटेंशन यही होना चाहिए, यही मोटो होना चाहिए कि आप यहाँ पर सोशल वर्क करेंगे और जो भी आप खर्चा करें उसका पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन जरूर करें। यहाँ पर जो भी डोनेशन आपके एनजीओ को मिलता है उस पर यहाँ पर टैक्स एग्जेम्पशन होता है, आपको टैक्स उस पर नहीं लगता है। और जो भी आपके एनजीओ में डोनेट करते हैं उनको भी इनकम टैक्स में एग्जेम्पशन मिलता है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूज़र नेम है pritesh1584। आप हमें यहाँ फॉलो करें, मैसेज करें, और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।